अस्सलाम वालेकुम guys, welcome to my YouTube channel all about civil engineer. अस्सलाम वालेकुम guys, welcome to my YouTube channel all about civil engineer. Guys, आज की वीडियो में हम बात करेंगे flow of hydraulic cement of mortar and grout. Grout और मोर्टार का फ्लो टेस्ट किस तरीके से किया जाता है, इसके बारे में हम आज की वीडियो में बात करेंगे। इसका ASTM कोड है हमारा C one four three seven. सबसे पहले हम इसका इंट्रोडक्शन जान लेते हैं। This test method covers to determination of flow of hydraulic cement mortar. जो भी हम मोर्टार बनाते हैं और grout बनाते हैं उसका जो फ्लो होता है वो इस टेस्ट में हम चेक करते हैं। तो सबसे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। इसके अपरेटस के बारे में जान लेते हैं। फ्लो टेबल है, ये इसके टेबल का डाया है और ये इसका ड्रॉप डाउन है कि कितनी हाइट पे आके ड्रॉप होता है। और मोल्ड है जिसका डाया, ऊपर का डाया और नीचे का डाया और इसकी हाइट। जो रबर टेम्पर हम इसमें यूज़ करते हैं ये इसकी डायमेंशंस हैं। और वर्नियर कैलिपर या कोई भी मेजरमेंट टेप वगैरह आप यूज़ कर सकते हैं। तो हम इसका Procedure जानते हैं। Wipe the flow table and clean and dry. सबसे पहले फ्लो टेबल जो है उसको आपने क्लीन कर लेना और ड्राई कंडीशन में होनी चाहिए। Place the flow mould at centre. Centre में आपने फ्लो मोल्ड को रख लेना है। Place the first layer of mortar about 25 mm thickness. 25 mm thickness यानी कि हाफ आपने जो है उसमें मोर्टार डालना है। Tamp 20 times with the tamper to ensure uniform filling of the mould. फिर आपने जो है रबर टेम्पर से इस पर टैम्पिंग करनी है 20 टाइम्स और यूनिफॉर्मली करनी है। Then fill the mould second layer slightly over fill. फिर आपने सेकंड लेयर को फिल करना है, स्लाइटली ओवर होना चाहिए सेकंड लेयर। फिर उस पर भी टैम्पिंग करनी है आपने 20 times. Cut off the mortar to a plane surface. फिर आपने जो इसके ऊपर सरफेस है उसको प्लेन कर लेना है। Lift the mould away from the mortar 1 minute after completing the mixing. फिर एक मिनट के लिए आपने जो है वेट करना है। एक मिनट आपने जो है मोल्ड को लिफ्ट कर देना है। इस तरीके से आपका मोर्टार इस फॉर्म में आपका मोर्टार आ जाएगा। Immediately drop the table 25 times within 15 second. फिर 15 सेकेंड में आपने इसको 25 टाइम्स रोटेट करना है इस तरीके से। इस तरीके से आपका स्प्रेड हो जाएगा। Measure the diameter of mortar along the four lines scribe on table. फिर आपने जो है इसका डाया चेक कर लेना है किस तरीके से। ये जो जो लाइनें आपको दी हुई हैं टेबल के ऊपर, इन लाइनों पे आपने मेजर करना है। यहाँ से यहाँ तक एक चेक कर लिया, फिर यहाँ से यहाँ तक, इस तरीके से चार आपने जो है डायमीटर चेक करना है, उसका एवरेज कर लेना है। Record each diameter nearest M M, M M में आपने चेक करना है, वन एम एम में।
इसकी Calculation जो है एवरेज डाया ऑफ मोर्टार, जो हमने ये डाया लिया है इसका average base dia of mould, base क्या है जो हमारा ये हमने मोल्ड में बनाया था, इसका जो हमारा बेस का जो डाया है ये डाया है, उसको डिवाइडेड करना है बेस डाया ऑफ मोल्ड से मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड। सपोज हमारा डाया जो है टू ज़ीरो फाइव एम एम है माइनस हंड्रेड, जो हमारा इस इसका डाया है मोर्टार का वो हंड्रेड है, इसको टू ज़ीरो फाइव हंड्रेड से माइनस करके हंड्रेड से डिवाइड करके हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपके पास वन ज़ीरो फाइव परसेंट जो है इसका फ्लो आएगा। इसके फ्लो की रिक्वायरमेंट जो है वो हंड्रेड प्लस माइनस फाइव है। सो गाइज आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो में कोई भी कन्फ्यूजन हो कमेंट सेक्शन में आके कमेंट कर सकते हैं। Thanks for watching.